बिजली पोल से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली पलटी, दबने से दो लोगों की मौत, एक युवक ने कूदकर बचाई जान। सरवाड़ बिजली के खंभों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली अनकंट्रोल होकर सड़क किनारे पलट गई। खंभों के नीचे दबे तीन युवकों में से दो की मौत हो गई। वहीं एक युवक ने ट्रैक्टर के पलटते समय कूदकर अपनी जान बचाई। हादसा केकड़ी में अजमेर राजमार्ग पर प्रतापपुरा के पास गुरुवार दोपहर करीब ग्यारह बजकर तीस मिनट बजे हुआ। सरवाड़ पुलिस ने बताया कि हादसे में खंभों के नीचे दबने से सरवाड़ निवासी ललित तेईस पुत्र लक्ष्मी नारायण माली व गोवर्धनपुरा निवासी हनुमान चालीस पुत्र रामधन माली की मौत हो गई। वहीं ट्रैक्टर ड्राइवर छगन चौबीस पुत्र सत्यनारायण माली गंभीर घायल हो गया, जो केकड़ी का रहने वाला है। एक अन्य युवक ने ट्रैक्टर से कूदकर अपनी जान बचाई। मृतकों के शवों को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया गया है। जानकारी के अनुसार सरवाड़ थाना क्षेत्र के सूरजपुरा गांव के पास फैक्ट्री से गुरुवार सुबह खंभे लोड करके सापुंडा सरवाड़ जा रहे थे। इस दौरान फैक्ट्री से एक किलोमीटर दूर हादसा हो गया। प्रतापपुरा के पास ट्रैक्टर ट्रॉली अनियंत्रित होकर सड़क किनारे पलट गई। ट्रॉली में बैठे दोनों युवकों के गिरते ही खंभे ऊपर आए। ट्रैक्टर में ड्राइवर समेत चार लोग सवार थे। ललित व गोवर्धनपुरा ट्रॉली में खंभों के ऊपर बैठे थे। वहीं छगन ड्राइव कर रहा था। वहीं एक अन्य युवक ड्राइवर के पास बैठा था। ट्रैक्टर ट्रॉली के पलटते ही ड्राइवर और ट्रॉली में बैठे दोनों युवकों के नीचे गिरते ही उनके ऊपर खंभे गिर गए। ट्रॉली में बैठे ललित और हनुमान दोनों खंभों के नीचे दब गए। वहीं ड्राइवर थोड़ा साइड में गिरने से बच गया, लेकिन घायल हो गया। एक अन्य युवक ने ट्रैक्टर से कूदकर अपनी जान बचाई। क्रेन से खंभों को हटाकर लोगों को निकाला। हादसे के बाद आसपास के लोग और राहगीर बड़ी संख्या में एकत्रित हो गए। लोगों ने खंभों को हटाकर लोगों को निकालने का प्रयास किया, लेकिन सफलता नहीं मिली। सूचना के बाद पहुंची क्रेन की सहायता से खंभों को हटाकर नीचे दबे दो लोगों को बाहर निकाला गया। सभी घायलों को एम्बुलेंस की से केकड़ी के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां हादसे में ललित व हनुमान को मृत घोषित कर दिया। वहीं ड्राइवर छगन गंभीर घायल को हॉस्पिटल में भर्ती किया गया।